Hello friends, welcome to Ali Veterinary Wisdom. दोस्तों स्वागत है आपका Ali Veterinary Wisdom में। अब पिछले कुछ सालों से, कुछ समय से embryo transfer के बारे में काफ़ी चर्चा की जा रही है और ये एक हॉट टॉपिक बना हुआ है आ, हमारे डेयरी किसानों के बीच में। तो Embryo Transfer Technology क्या है, इस वीडियो में हम इसके बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे। इससे पहले एक बात मैं आपको ये बता दूँ कि जैसे ये टेक्नोलॉजी है, इसे गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा मतलब प्रोत्साहन दे रही है, बढ़ावा दे रही है। तो जो हमारे इंडिजिनस एनिमल हैं, देसी एनिमल्स हैं, उसमें साहिवाल है, थार पारकर है, रेड सिंधी है, या और जो स्टेट्स में, अलग-अलग स्टेट्स में जो कुछ एनिमल्स हैं जिनकी प्रजातियां लुप्त हो रही हैं, उन्हें इस टेक्निक द्वारा उनके अच्छे एनिमल्स को, उनके रियल जो मतलब रियल जर्म प्लाज्म है, प्योर जर्म प्लाज्म है, उसे बचाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। बहुत ही महंगी टेक्नोलॉजी है और काफ़ी सोफिस्टिकेटेड है अभी, लेकिन अब लोगों में जागरूकता आने के कारण लोग इसे जानने की कोशिश कर करने लगे हैं। तो उसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे, देखेंगे कि इसके क्या फ़ायदे हैं, किस तरीके से ये की जाती है, टेक्निकली कैसे होती है, और ये एक आम किसान के लिए फ़ायदेमंद है भी या नहीं है, उसे इसके बारे में सोचना चाहिए या नहीं सोचना चाहिए, वो हम इस वीडियो में उसे उस पॉइंट को भी देखने की कोशिश करेंगे। एक पहलू इसमें और भी आता है, वो ये आता है कि इंडिया में जो Dairy farming होती है वो दो तरीके की होती है। एक तो सस्टेनेंस होती है। सस्टेनेंस का मतलब है कि एक दो पशु लोग रख लेते हैं अपने घर में और पार्ट टाइम उन्हें पालते रहते हैं। जो भी कुछ घर का बचा कुचा होता है, रोटी चावल दाल वगैरह, वो पशुओं को डाल दी जाती है और खेतों से जो उनका कुछ भूसा घास वगैरह आती है वो उन्हें खिला दिया जाता है। तो जो भी दूध मिलता है वो एक बोनस की तरह होता है। तो जो लोग होते हैं वो अपने पशुओं पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। दूसरी क्या होती है, एक फुल टाइम जॉब की जाती है। फुल टाइम जॉब के अंदर इसे एज ए बिज़नेस एंटरप्राइज लिया जाता है और जैसे कोई बिज़नेस किया जाएगा वैसे ही Dairy farming को भी किया जाता है। तो सारे प्रॉफिट लॉस के मतलब जो एक रजिस्टर बनता है और प्रॉपर इन्वेस्टमेंट इसमें किए जाते हैं। तो दोस्तों अब इस तरीके की जो फार्मिंग है जो फुल टाइम की जाती है, इसको बहुत बढ़ावा मिल रहा है और काफ़ी तेज़ी से ये मतलब निकल के आ रही है, एक एंटरप्राइज़ के तौर पर इसे देखा जाने लगा है। तो इसके अंदर ही embryo transfer का कुछ यूज़ हो सकता है।
तो ये एआई की तरह नहीं है, जैसे लोग समझते हैं कि जैसे एआई बिल्कुल एकदम कॉमन हो गई है, ईटीटी कभी भी इतनी कॉमन नहीं हो पाएगी, चाहे ये कितनी भी एडवांस हो जाए। इसके कुछ रीज़न्स हैं। तो आइए देखते हैं कि इस टेक्नोलॉजी को किस तरीके से मतलब देखा जाता है। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? तो दोस्तों, Embryo Transfer Technology है क्या, embryotransfer होता क्या है, बेसिकली एम्ब्रियो क्या है ये हम समझ लेते हैं। जैसे फीमेल होती हैं, फीमेल के अंदर एक सेल बनती है जिसे ओवम कहा जाता है। इसी तरीके से मेल के अंदर एक सेल होती है जिसे स्पर्म कहा जाता है। तो ये जब दोनों मिलते हैं तो ये, ये मिल के एक सेल बनाते हैं। इनके अंदर आधा आधा डीएनए होता है या आधा आधा इनके अंदर जीनोम होता है। तो ये मिल के एक सेल बनाते हैं जिसको हम फर्टिलाइज्ड एग कहते हैं। ये डिवाइड होता है, इसके अंदर चार छः और सेल्स बन जाती हैं तो वो जाइगोट कहलाता है। और जाइगोट के बाद और सेल्स डिवाइड होती रहती हैं तो एक स्टेज आती है चार पाँच दिन बाद या छः दिन बाद फर्टिलाइजेशन के इनके मिलने के बाद, वो स्टेज कहलाती है, उसमें खूब सारी सेल बनी हुई होती हैं, तो वो स्टेज कहलाती है एम्ब्रियो। अब मतलब बच्चा बनने की तरफ शुरू हो गया है। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई? 1890 के दौरान से ही रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर रिसर्चेज शुरू हो गई थी। तो जो पहला आईवीएफ <clears throat> हुआ या इसके एक्सपेरिमेंट हुए खरगोशों में या और मैमल्स में, तो ये हुए 1950 के दौरान। आईवीएफ का मतलब है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। विट्रो का मतलब यहाँ पर यह है कि एक तरीके से लैब के अंदर या <clears throat> टेस्ट ट्यूब के अंदर स्पर्म को और एग को लिया और उसके अंदर उन्हें दोनों को मिलाया और एक एग जाइगोट बनाने वाली सेल बना ली, फर्टिलाइज कर दिया मतलब टेस्ट ट्यूब के अंदर। तो फिर ये एक्सपेरिमेंट्स चलते रहे ह्यूमंस के अंदर, क्योंकि ह्यूमंस के अंदर इसकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा थी। अगर किसी को संतान नहीं हो रही है, बच्चा पैदा नहीं हो रहा है, तो उनमें क्या किया जाता था, पुरुषों के स्पर्म लिए गए और फीमेल्स का ओवा लिया गया, मतलब फ्लश किया गया उसे, और उसे टेस्ट ट्यूब के अंदर लेके आईवीएफ कराया गया। तो पहली प्रेगनेंसी उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी, लेकिन उस वो सक्सेसफुल नहीं हुई। लेकिन 1978 में 25 जुलाई को एक बेबी पैदा हुआ जो आईवीएफ बेबी के नाम से मशहूर हुआ। लूजी ब्राउन नाम से एक बच्ची पैदा हुई आईवीएफ के ज़रिए। तो ये आईवीएफ की हिस्ट्री थी। इसी के बाद इसमें ये देखा जाने लगा कि पशुओं में भी इस टेक्निक को यूज़ किया जा सकता है। तो जो अच्छे पशु हैं उनको उनको बढ़ाने के लिए एक तरीके से इस टेक्निक का इस्तेमाल हो सकता है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर आपको ईटीटी समझनी है तो आपको ESTROUS CYCLE की नॉलेज होनी चाहिए। और अगर आप एक डेयरी फार्मर हैं तो ईटीटी नहीं भी अगर आपको समझनी है या ईटीटी का कोई डायरेक्ट काम नहीं भी है, तब भी आपको उसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को आ, समझना, उसकी ESTROUS CYCLE को समझना ज़रूरी है, ताकि आप उसमें रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम्स जो आती हैं अपने एनिमल्स में उन्हें आप समझ सकें। तो खैर, मैंने एक वीडियो भी बनाई है ESTROUS CYCLE के ऊपर, काफ़ी पहले बनाई थी, आप उसे मेरे चैनल पर सर्च करके देख भी सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक भी दिया गया है। तो 50, हम ये मानते हैं कि 50 एनिमल्स हैं एक फार्म के अंदर, एच एफ काउज़ हैं, कोई भी काउज़ हो सकती हैं, साहिवाल हो सकती हैं, थार पारकर हो सकती है, जर्सी हो सकती है, बफलोज हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पे हमने खाली ये माना है कि 50 एच एफ काउज़ हैं हमारे पास और वो 4000 से 6000 लीटर तक एक लैक्टेशन में दूध देती हैं। देखिए, आ, आ, मैंने यहाँ पर ये बात नहीं लिखी है कि वो 25 लीटर दूध देती है या 20 लीटर दूध देती है या 45 लीटर दूध देती है, क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं होता है। प्रोडक्शन एनिमल का, चाहे वो कितना भी हाई प्रोड्यूसिंग हो, कितना भी लो प्रोड्यूसिंग हो, स्टेजेस में, फेजेस के दौरान प्रोडक्शन बदलता रहता है। तो डेयरी इकोनॉमिक्स में टोटल लैक्टेशन को देखा जाता है कि टोटल लैक्टेशन जो 305 दिन की जो साइकिल होती है उसके अंदर पशु कितना दूध देता है, तो इस चीज़ को ही मतलब कंसीडर किया जाता है। तो हमारे पास एक 50 एनिमल्स का हर्ड है, उसके अंदर 4000 से 6000 लीटर वाले एनिमल्स हैं। अब चार एनिमल ऐसे हैं, अब ये तो एवरेज है, लेकिन चार एनिमल ऐसे हैं जो 9000 लीटर दूध एक लैक्टेशन में दे रहे हैं, पिछली दो ले, मतलब लैक्टेशन से दो बार भी आए हैं वो उस फार्म के अंदर और 9000 लीटर उन्होंने दूध दिया है। तो 300 दिन के अंदर अगर 9000 लीटर दूध दिया है, ऐसे अगर हम 9000 को डिवाइड करें 300 से, तो ये आपका आ जाएगा कि 30 लीटर पर डे का उन्होंने दूध दिया है। तो अगर ऐसे एनिमल हैं एवरेज जो डेली 300 दिन तक 30 लीटर पर डे देते रहे, तो ऐसे एनिमल्स को किसान चाहता है कि मेरे यहाँ सारे एनिमल्स ही ऐसे हों जो 9000 लीटर तक दूध दे सकें, तो उनके ऊपर वो ख़ास ध्यान देने लगता है और सोचता है कि इनके बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पैदा हों। ये एक सिंपल मतलब तरीका है इस बात को समझाने का। दोस्तों, मॉडर्न डेयरी प्रैक्टिस का जो एक कोर्स है वो हमारी ऐप पर अवेलेबल है। ऐप का डिस्क्रिप्शन दिया गया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है लिंक। मॉडर्न डेयरी प्रैक्टिसेस, इसके अंदर 150 से ज़्यादा इसी तरीके के वीडियोज़ हैं, मतलब पूरा बेसिक से लेके सब एडवांस तक, बछड़े किस तरीके से ग्रो होते हैं, उनका ट्रीटमेंट कैसे होता है, लैक्टेटिंग काउज़ और ट्रांजिशन काउ की फीडिंग, उनके फॉर्मूलेशन, टीएमआर।
और दुनिया भर की सब चीज़ें जो भी एक डेयरी मतलब कोर्स में या Dairy farming में हो सकती हैं, सारी प्रैक्टिकल चीज़ें उनके वीडियोज़ हैं। तो ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और पे करके डायरेक्टली आप उसे पे कर सकते हैं। जो इंटरनेशनल हमारे व्यूअर्स हैं वो अपनी ईमेल आईडी के ज़रिए से इसमें लॉगिन कर सकते हैं और जो इंडियन व्यूअर्स हैं वो अपने फ़ोन नंबर से इसमें ऐप में डाउनलोड करके लॉगिन कर सकते हैं। कुछ फ्री वीडियोस भी हैं, नोट्स भी हैं, तो आप देख सकते हैं। ये छोटा सा इसका ऐड है, ये भी आप देख लीजिए। तो दोस्तों कैलकुलेशन किस तरीके से हैं ईटीटी के अंदर, ये आइए देखते हैं। तो ईटीटी एक बेस्ट प्रैक्टिकल चीज़ है जो इम्प्लाई की जा सकती है एनिमल्स को बढ़ाने के लिए। मतलब आपके यहाँ जो भी बढ़िया एनिमल्स हैं, जैसे अभी 9000 लीटर का एग्जांपल दिया, उसको अगर मल्टीप्लाई करना है, अगर मैं चाहूँ कि मेरे यहाँ 50 के 50 एनिमल वो 9000 लीटर वाले हो जाएं एक साल में, दो साल में या तीन साल में, तो वो कैसे पॉसिबल है? वो ईटीटी के ज़रिए से पॉसिबल है। तो क्या किया जाता है, increase the number of top producing animal in least possible time. यही ईटीटी का चमत्कार है। तो अब क्या हो रहा है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है ना, तो ईटीटी तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ईटीटी के साथ अब एक और टेक्नोलॉजी मिक्स हो रही है, वो होती है मार्कर असिस्टेड सिलेक्शन। क्या होता है ना कि डीएनए होता है एनिमल्स का, किसी हर एक के अंदर डीएनए होता है। तो वो डीएनए क्या करता है कि डिसाइड करता है कि एनिमल का प्रोडक्शन कितना होगा। ये तो सब, ये बात तो हम सबको पता ही है। अब मॉलिक्यूलर टेक्निक्स के थ्रू उन डीएनएस का पता लगाया जाता है, डीएनए में उन जीन्स का पता लगाया जाता है कि जो हाई प्रोड्यूस प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जो बीमारियों से बचने के लिए जो जीन्स हैं उनके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो इस टाइप की चीज़ें डीएनए में पता लगा ली जाती हैं। तो अगर एनिमल ज़्यादा दूध दे रहा है तो एक तो मतलब पॉजिटिव पॉइंट ये हो गया, दूसरा हमने ये भी देख लिया कि उसके अंदर और क्या-क्या पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उनके डीएनए में, उस तो वो वाले एनिमल हमने सेलेक्ट कर लिए। उसका दूध ज़्यादा देना तो है ही एक पॉइंट, उसके अलावा और भी जो पॉजिटिव पॉइंट थे वो हमने मास मार्कर असिस्टेड सिलेक्शन से मतलब उन्हें पता कर लिया। तो अब ऐसे एनिमल को, और तीसरी चीज़ क्या है, हमने उसे सेक्स सीमन से मतलब उसकी मेटिंग कराई सेक्स सीमन से। तो अब हमारे पास जो भी एनिमल आएंगे वो हाईली मतलब पोटेंस पोटेंट एनिमल होंगे, वो खूब ज़बरदस्त उनका प्रोडक्शन पोटेंशियल होगा क्योंकि हमने इन सारी टेक्नोलॉजीज़ को मिला दिया है। तो ईटीटी और एमएएस ये दो ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि एक मतलब डेयरी फार्मर के ड्रीम को ट्रू कर सकती हैं, क्योंकि इस टाइम दुनिया में ऐसे एनिमल्स हैं जो जिनकी कैपेसिटी सवा सौ लीटर दूध देने तक की है, मतलब एक दिन के अंदर, और उन्होंने अपनी ब्यात में लगभग 18 से 20-20 हज़ार लीटर तक दूध दिया है। हम तो नौ ही हज़ार की बात कर रहे हैं। तो अब ऐसे एनिमल्स को अगर हमें, तो यहाँ पर तो हम नौ ही हज़ार लीटर की बात कर रहे हैं, बीस बीस हज़ार लीटर दूध देने वाले एनिमल्स, बाईस बाईस हज़ार लीटर दूध देने वाले एनिमल और आम मिल जाते हैं। तो अगर ऐसे एनिमल को ही रेप्लिकेट किया जाए तो उससे हमारा एक रिसोर्सेज भी बचेंगी और कॉस्टिंग बचेगी मैनेजमेंट की, और बहुत सा मतलब फ़ायदा इससे होता है। तो ईटीटी की का पॉइंट वाइज प्लान क्या होता है कि अगर हम इसे पाँच पॉइंट्स में समझना चाहें ईटीटी को तो कैसे समझेंगे? तो उन्हीं चार हाई मेरिट काउज़ की बात हम करते हैं, जैसे वही नौ हज़ार लीटर दूध देने वाली हमारे पास एनिमल हैं। तो सबसे पहले क्या किया जाएगा, उन्हें सुपर ओवुलेट कराया जाता है। सुपर ओवुलेट का मतलब यह है कि आम तौर पे गाय के अंदर एक ही अंडा एक साइकिल में निकल के आता है उसकी फेलोपियन ट्यूब में, लेकिन सुपर ओवुलेट जब हम करेंगे तो एक अंडा नहीं आएगा, पंद्रह बीस इतने अंडे तक एक बार में निकल के आ जाते हैं। तो ये क्या, ये कहलाता है सुपर ओवुलेट करना, उसे सुपर ओवुलेट करते हैं। फिर हाईएस्ट क्वालिटी का जो सेक्स सीमन होता है, बिल्कुल प्रोजेनी टेस्टेड एक बुल का, उससे उसे इंसेमिनेट किया जाता है। ठीक है, जब इंसेमिनेट किया जाता है तो अंदर अंडे हैं, बाहर से स्पर्म आएंगे और ये दोनों मिलके एक फर्टिलाइज्ड एग बनाएंगे। तो वो फर्टिलाइज्ड एग जो होते हैं वो एम्ब्रियोज़ में बदल जाते हैं कुछ दिनों बाद। उन एम्ब्रियोज़ को कलेक्ट कर लिया जाता है और लैब के अंदर उन्हें डेवलप किया जाता है थोड़ा, और फिर उन्हें सिंक्रोनाइज काफ्स काउज़ के अंदर, जिन्हें सरोगेट मदर भी कहते हैं, उनके अंदर इन्हें एक तरीके से इम्प्लांट कर दिया जाता है। वो गाय उन्हें मतलब नरिश करती हैं, उनके गर्भ में वो बछिए पलती हैं और फिर उनका जन्म होता है। तो ये ईटीटी का एक पॉइंट वाइज प्लान है। अब हफीज़ साहब क्या कहते हैं इसके बारे में कि जो Embryo Transfer Technology है, हफीज़ की जो ये रिप्रोडक्शन इन फार्म एनिमल्स है ना, ये एक तरीके से बाइबल है रिप्रोडक्शन की। मैं रिप्रोडक्टिव बायोटेक्नोलॉजी या रिप्रोडक्टिव फिजियोलॉजी का ही पोस्ट ग्रेजुएट हूँ। मेरा एमवीएससी में टॉपिक यही था और यही बेसिक किताब हमने पढ़ी थी। इसको बिना पढ़े कोई रिप्रोडक्शन या गायनेकोलॉजी, वेटनरी गायनेकोलॉजी नहीं कर सकता है। तो ये बेसिक किताब होती है। तो ये बोलते हैं कि Embryo Transfer Technology artificial insemination का एक काउंटर पार्ट है। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में क्या हुआ था कि एक बुल को लिया गया, उसी के बुल के सीमन को डाइल्यूट करके हज़ारों डोजेज़ बना ली गई और उसी के जर्म प्लाज्म को आगे बढ़ाया गया। तो इसमें Embryo Transfer में भी यही होता है कि एक ही काउ से हम एक टाइम में कई बछड़े ले सकते हैं, मतलब सैकड़ों बछड़े ले सकते हैं एक महीने के अंदर, या एक महीने के अंदर इन द सेंस कि एक साल के अंदर। जैसे एक गाय एक ही बार में, एक बार में एक ही तो बछड़ा देगी ना एक साल के अंदर या पंद्रह महीने के अंदर। तो अगर पंद्रह महीने के अंदर हम उससे पचास बछड़े ले लें तो उसका जो जेनेटिक पोटेंशियल है उसे हमने पचास गुना एक तरीके से बढ़ा दिया। तो ईटीटी इसी तरीके से इन चीज़ों को सॉल्व करती है। तो बाकी की बातें यही लिखी हैं जो अभी पीछे आपको पाँच पॉइंट्स बताए थे मैंने। लेकिन फिर वही कहूँगा कि ESTROUS CYCLE का समझना ज़रूरी है, लेकिन फिर भी बहुत आसान तरीके से मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की है। आ, उस वीडियो को ज़रूर देखिए आप, अगर आप सच में इसे समझना चाहते हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर है ओवरी का। यहाँ पर ये ओवरी का स्ट्रक्चर दिखाया गया है। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पर एक दो तीन ऐसे करके एक सीक्वेंस है और यहाँ पर नौ तक है ये। तो ये ओवरी है, ये पूरी की पूरी ओवरी है और इसके अंदर जो स्ट्रक्चर्स हैं यही पूरी साइकिल इसके अंदर चलती रहती है। तो सबसे पहले होते हैं प्राइमोडियल फॉलिकल। ये प्राइमोडियल फॉलिकल जो होती हैं ये बहुत छोटी सेल्स होती हैं, नॉन डेवलप सेल्स होती हैं और बछिया जब पैदा होती है उसी टाइम से इनका रिजर्वायर, इनका एक सेट बछिया के अंदर मौजूद रहता है। लाखों सेल्स होती हैं ये। जब वो जवान होती है, धीरे धीरे जवानी की तरफ आती है, एडल्टहुड में पहुंचती है, तो ये फॉलिकल्स एक एक करके इनमें से आती रहती हैं और ये रिक्रूट होके थोड़ा डेवलप करने लगती हैं, जब जिसे प्राइमरी फॉलिकल कहा जाता है। ये 21 दिन की साइकिल होती है, मतलब ये पूरी की पूरी 21 दिन की साइकिल होती है।
और इसमें क्या होता है, प्राइमरी फॉलिकल आती है, इनके ऊपर हार्मोन काम करते रहते हैं, बॉडी के अंदर से हार्मोन निकलते हैं, वो इन्हें डेवलप कराने में हेल्प करते रहते हैं। फिर ये सेकेंडरी फॉलिकल बनती है, इसके अंदर एक एंट्रम बन जाता है, मतलब फ्लूइड फिल्ड कैविटी बनती है और धीरे धीरे ये बड़ी होती चली जाती है, तो एंट्रम खूब बड़ा हो जाता है। इसे ग्राफियन फॉलिकल कहते हैं। एक तरीके से ये पक चुकी है। अब ग्राफियन फॉलिकल कहाँ पर है? ये यहाँ पर हमें दिख रही है ओवरी के अंदर। एक टाइम ऐसा आता है, ये जो ये बीच में दिख रहा है ना, ये एग है या ओवम जिसे कहेंगे या ऊसाइट इसे कहते हैं, तो ये ही रिलीज़ होना होता है। तो जब ये पक जाती है पूरी तो ये फट जाती है। उसके बाद जब फटती है तो ओवम बाहर आ जाता है, ओवुलेशन कहते हैं इसे, और ये ऊसाइट बन जाती है। अब जो ऊसाइट है ये बाहर चली गई फेलोपियन ट्यूब के अंदर, स्पर्म से इसकी मेटिंग हुई। अगर स्पर्म से मेटिंग हुई तो एक एम्ब्रियो बन जाता है, और अगर नहीं हुई तो ये अगली साइकिल की तरफ घूम जाती है दोबारा से। फूटने के बाद इसका जो स्ट्रक्चर होता है ग्राफियन फॉलिकल का, ये कॉर्पस लूटियम में तब्दील हो जाता है। ये प्रोजेस्ट्रॉन बनाता रहता है कुछ दिनों तक, 10-12 दिन 15 दिन तक। उसके बाद ये भी अगर प्रेगनेंसी स्थापित नहीं होती है तो ये भी रिग्रेस हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, और ये साइकिल फिर दोबारा से शुरू होती है। प्राइमोडियल फॉलिकल वहाँ से निकल के आती है, प्राइमरी में बदलती है, सेकेंडरी में बदलती है, ग्राफियन, फिर ये चलता रहता है। तो ये कब बंद होता है? जब ये फर्टिलाइज होके अंदर बछड़ा बनने लगे तो ये साइकिल ब्लॉक हो जाती है। अब हार्मोन्स किस तरीके से काम करते हैं वो हम देख लेते हैं। तो आम तौर पे क्या होता है कि एक पूरा पूल है, जैसे बताया ना मैंने कि लाखों प्राइमोडियल फॉलिकल्स होती हैं, तो ये जो नीचे हरे हरे दिख रहे हैं ये एक पूरा प्राइमोडियल फॉलिकल्स का पूल है, इसके अंदर लाखों पड़ी हुई हैं, सही है। तो यहाँ से कुछ वो रिक्रूट होती हैं, मतलब जैसे चार सेल्स यहाँ से रिक्रूट हुई और उन चार में से दो तो वैसे ही चली जाती हैं नीचे, मतलब ख़राब हो जाती हैं, और एक ऐसी होती है कि जो कि बढ़ने लगती है धीरे धीरे। लेकिन क्या होता है कि ओवुलेशन के बाद, जैसा अभी बताया कि ओवुलेशन तो हो गया, ऊसाइट निकल गई, उस स्ट्रक्चर का क्या बनता है, कॉर्पस लूटियम बनता है। वो कॉर्पस लूटियम प्रोजेस्ट्रॉन को सिक्रीट करता है। प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ा रहता है तो जो बाकी की फॉलिकल होती हैं प्राइमोडियल फॉलिकल, तो वो ग्रो तो करती हैं थोड़ी दूर तक, लेकिन प्रोजेस्ट्रॉन उन्हें सप्रेस करके फिर दबा देता है। वो ऐसी स्टेज तक नहीं पहुंचती कि वो दोबारा से उनके अंदर से ओवुलेशन हो। एस्ट्रोजन डाउन रहता है, एलएच, ये एलएच हार्मोन है, ये जो बैंगनी सा दिख रहा है, और ये नीला वाला एफएसएच है। ये भी डाउन रहते हैं, एस्ट्रोजन भी डाउन रहता है, प्रोजेस्ट्रॉन बढ़ा रहता है, तो इस वजह से ये बाकी फॉलिकल्स को ग्रो नहीं होने देता। लेकिन जैसे जैसे कॉर्पस लूटियम डाउन जाता है, ठीक है, तो इन हार्मोन्स की कंसंट्रेशन बढ़ने लगती है, एलएच की कंसंट्रेशन और एफएसएच की कंसंट्रेशन बढ़ने लगती है। और जब प्रोजेस्ट्रॉन बिल्कुल डाउन चला जाता है तो इनकी पीक आती है। तो ये जो पीक आती है एफएसएच की और एलएच की, ये इन फॉलिकल्स को बढ़ाने में मदद करती है और इतनी मदद करती है कि ये पक जाती है ग्राफियन फॉलिकल और इसमें से ओवुलेशन हो जाता है, ऊसाइट बाहर निकल आती है। ठीक है, तो वो जो ऊसाइट बाहर निकल के आती है, तो आम तौर पे क्या होता है, एफएसएच इतना ही होता है बॉडी के अंदर कि वो एक ऊसाइट का सिलेक्शन कर सके, एक फॉलिकल का सिलेक्शन कर सके और उसे ग्रो करा के एक ओवुलेशन करवा सके। ठीक है, एफएसएच का सारा रोल इसमें देखने को मिलता है। उसके बाद एलएच होता है और एस्ट्रोजन वगैरह होता है। अब आप सोचिए खुद कि अगर हम किसी तरीके से ऐसे एफएसएच की कंसंट्रेशन बढ़ा दें बॉडी के अंदर, तो जब एक फॉलिकल यहाँ पे सेलेक्ट हो रही है, क्योंकि एफएसएच की कंसंट्रेशन ही इतनी नहीं है, सिर्फ एक के लिए ही इतनी है कि वो एक को ओवुलेट करा सके। अगर हाँ, तो बॉडी के अंदर मान लीजिए एक एम एल निकल रहा है या एक यूनिट निकल रहा है, हम बाहर से इसे दस यूनिट दे दें अगर, तो ये एक को ना सेलेक्ट करके ये पाँच को सेलेक्ट कर लेगा, फिर ये दस को सेलेक्ट कर लेगा। ठीक है, तो दस फॉलिकल एक साथ सेलेक्ट होंगी और दस के दस के अंदर ओवुलेशन होगा। तो हमें एक की जगह दस ऊसाइट मिल जाएंगी। ठीक है, तो अब उन दस ऊसाइट्स को अगर हम इंसेमिनेट करा देते हैं तो दस ऊसाइट से दस एम्ब्रियो बनेंगे। लेकिन जो काउ है वो एक बछड़े से ज़्यादा तो नहीं रख सकती है ना, बस एक ही काफ को तो अपने अंदर पाल सकती है, बाकी का वो क्या वो क्या करेगी जब अगर हम इसे ऐसे करते हैं, तो उन एम्ब्रियोज़ को फ्लश करके बाहर निकाल लिया जाता है। तो ये है ईटीटी, मतलब एक ऊसाइट को ना प्रोड्यूस करके हार्मोन लगा के, खूब सारा हार्मोन लगाया, तो इस प्रोसेस को जिसमें ये दस ऊसाइट निकली हैं, इसे कहते हैं सुपर ओवुलेशन। समझे आप लोग? तो ये फॉलिकल्स होती हैं, इस टाइप की ओवरी रहती है, फॉलिकल इसके ऊपर बनी हुई है और ये फूटती है यहाँ से, इसके अंदर से ऊसाइट निकलता है। मतलब इसके दो फंक्शन फंक्शंस होते हैं फॉलिकल के बेसिकली, एक तो हार्मोन्स बनाती हैं ये, आ, या ओवरीज के दो फंक्शन होते हैं ये कह सकते हैं आप, एक तो हार्मोन्स बनाती हैं, दूसरा ये फर्टिलाइजेबल ऊसाइट बनाती हैं, एग बनाती हैं, जो कि एम्ब्रियो में बनता है और वो एम्ब्रियो यूट्रस में जाके इम्प्लांट होता है और फिर उससे बछड़ा पैदा होता है, फिर वो गाय दूध में आ जाती है। तो ये अगर देखा जाए फॉलिकल का तो ये हिसाब इनका है। तो एक साथ अगर मान लीजिए ओवरी के ऊपर दस फॉलिकल बन जाएं, एक साथ ही ग्रो कर जाएं हार्मोन की वजह से, तो दस ऊसाइट निकल के आएंगी और दस उसमें एम्ब्रियो बन जाएंगे। तो यही होता है इसमें, मतलब Embryo Transfer Technology में कि सुपर ओवुलेशन कराते हैं, खूब सारे उसके अंदर ओवा बनाते हैं, ऊसाइट बनाते हैं हार्मोन लगा के, फिर उसका नेचुरल या तो नेचुरल से इंसेमिनेशन करा देते हैं या आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करते हैं। सेक्स सीमन मान लीजिए हमने लगा दिया और सेक्स सीमन लगाने के बाद सारी की सारी हमें बछियाँ मिल गई। छः से आठ दिन बाद, इंसेमिनेशन करने के छः से आठ दिन बाद हम उन्हें सर्जिकली या नॉन सर्जिकली एम्ब्रियोज़ को रिकवर कर लेते हैं, ठीक है, फ्लशिंग करते हैं उनकी। और उसके बाद उनका क्लासिफिकेशन होता है एम्ब्रियो एम्ब्रियोज़ का, फ्रेश एम्ब्रियोज़ होते हैं या फिर उन्हें फ्रीज़ कर दिया जाता है minus one ninety six degree पे। जैसे बाहर से कुछ एम्ब्रियोज़ यहाँ पर आ जाते हैं, मतलब आ, उन्हें इंपोर्ट किया जाता है, बड़ी बड़ी कंपनीज इंपोर्ट करती हैं यहाँ पर, और उन्हें आ, मतलब यहाँ की सरोगेट मदर्स बनाई जाती हैं। कुछ काउस को लिया जाता है, उन्हें हार्मोन लगा के तैयार किया जाता है उनके यूट्रस को, और उनके अंदर इसे इम्प्लांट कर दिया जाता है। तो दो दो बातें होती हैं। जब हमने फ्लशिंग कर ली, फ्लशिंग का मतलब एम्ब्रियो हमने निकाल लिए हैं, तो वो एम्ब्रियो जब हमने निकाल लिए हैं वो रेसिपिएंट काउस के अंदर, मतलब या तो उन्हें फ्रेश रेसिपिएंट काउस के अंदर डाल देते हैं या फिर उन्हें रख लेते हैं, मतलब क्रायो प्रिजर्व कर लेते हैं, फ्रीज़ कर देते हैं minus one ninety six degree degree पर। तो आ, अब जैसे मान लीजिए हमने दस एम्ब्रियोज़ निकाले हैं तो हमें दस काउस चाहिए। अब दस काउस वो होनी चाहिए जो हीट में हो, तभी तो उनके अंदर हम उसे इम्प्लांट कर पाएंगे। अगर हीट में ही नहीं होंगी तो हम इम्प्लांट ही नहीं कर सकते। तो उन्हें सिंक्रोनाइज़ किया जाता है, उन्हें हार्मोन लगा के हीट में लाया जाता है। ऐसा तो नहीं है कि हमने दस एम्ब्रियोज़ तो निकाल लिए, अब हम ढूंढते फिर रहे हैं कि कौन सी काउ हीट में है। तो उन्हें सिंक्रोनाइज़ किया जाता है, फिर उनके अंदर उन एम्ब्रियोज़ को डाल दिया जाता है। तो वो जब एम्ब्रियो डल जाता है तो नाइन मंथ लेटर उसमें से एक बछड़ा हमें मिलता है। तो ये जो काउ थी जिसने सुपर ओवुलेट किया था, अब ये सारे के सारे बछड़े जो हैं ना, ये इस काउ के रेप्लिकेट हैं, मतलब इन, इनके अंदर ये पले किसी भी काउ के मतलब गर्भ में हो, लेकिन इन इसके अंदर जीन इसी काउ के हैं। तो यही इम्पोर्टेंट है। तो ये इसका तरीका है, जब यहाँ पर ये यूट्रस है, ओवरी है, ओविडक्ट है, जब यहाँ पर कई सारे वो मतलब एम्ब्रियोज एक बार में बन जाते हैं तो ये फोलीज कैथेटर होता है, ये फ्लशिंग फ्लूइड होता है, यहाँ पे इसे डाला जाता है अंदर, और ये जितने भी एम्ब्रियोज़ हैं ये यहाँ पर इस उसमें कलेक्ट कर लिए जाते हैं फनल में, और इसे फिर क्रायो प्रिजर्व कर दिया जाता है या फ्रेश ही किसी दूसरी काउ के अंदर इन्हें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो ये इस तरीके से एम्ब्रियो निकल के आते हैं और ये एक एक काउ के अंदर अलग अलग जो काउज़ होती हैं, सिंक्रोनाइज्ड होती हैं, ये इनके यूट्रस में डाल दिया जाता है और इनके अंदर फिर बच्चा पैदा होता है, मतलब बढ़ता रहता है, फिर इनसे ही वो पैदा होता है। इसकी सक्सेस रेट काफ़ी कम है, मतलब बीस तीस परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा होती है embryotransfer की जो सक्सेस रेट है, क्योंकि एनिमल किस स्टेज में है, उसका न्यूट्रिशन कैसा हो रहा है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं है उसे, उसका पहले आ, आ, मतलब और मतलब बहुत सारी चीज़ें उसमें देखी जाती हैं। तो हम हाई मेरिट काउज़ को तो हासिल कर लिया हमने ईटीटी से, ठीक है। अब इसकी जो कॉस्टिंग है दो लाख से तीन लाख रुपए के बीच में आती है एक गाय को तैयार करने की। तो एक जो सुपीरियर गाय थी हमारी, उससे हमने कितनी भी गाय उससे तैयार कर सकते हैं कम से कम समय में, मतलब जितना उसका एक प्रेगनेंसी का टाइम होता है उतना तो टाइम लगता ही है, लेकिन उतने टाइम में हमने अगर एक गाय गाय को मान लो दो महीने में दो बार भी फ्लश कर लिया अगर, और हर बार में हमने पंद्रह पंद्रह एम्ब्रियोज़ अगर कलेक्ट किए हैं, तो कम से कम हम उससे <clears throat> तीस परसेंट का भी हम अगर उसमें वो लगाएंगे तो नौ गाय तो नौ या दस गाय तो एक गाय से हम बना ही सकते हैं, मतलब साल भर के अंदर। तो बाकी की चीज़ें, मतलब गाय तो हमने हासिल कर ली, लेकिन बाकी की चीज़ें तो सेम ही है ना। एक आम फार्मर जो कि इस टाइम <clears throat> तीस लीटर वाली या चालीस लीटर वाली गाय भी नहीं संभाल पाता है, उसी के अंदर उसे प्रॉब्लम आती रहती है, तो वो ये हाई यील्डिंग एनिमल, मतलब इसमें कोई अस्सी लीटर नब्बे लीटर से कम वाली तो गाय को ईटीटी करवाना कोई अक्लमंदी नहीं है ना। ऐसी गाय मतलब तीस चालीस पचास लीटर वाली तो आम एआई से भी प्रोड्यूस हो ही रही हैं। तो अगर हम ईटीटी को अपनाएंगे भी तो कम से कम अस्सी लीटर नब्बे लीटर वाली गाय के ऊपर तो अपनाएंगे, और जब ऐसी गाय के ऊपर अपनाएंगे तो फिर हमें उसे संभालने का खर्चा भी हमारे ऊपर होना चाहिए। मतलब अगर पंद्रह महीने की एज तक उसे पालेंगे भी आप तो पचास हज़ार रुपये का खर्चा तो वैसे ही हो जाएगा। फिर प्रेगनेंसी में चालीस हज़ार रुपये लगा लीजिए, काविंग के टाइम तक लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये उस पर लग चुका होगा। उस पैसे के अलावा जो आपने पहले मतलब उसकी ईटीटी में लगा चुके हैं। तो सवा तीन लाख रुपए का एक एनिमल आपका तैयार होगा और लगभग तैंतीस महीने उसमें लग जाएंगे, ठीक है। और इंडिया में एक बात बहुत मतलब आम है, एक मुहावरा भी है कि लोगों के अंदर जो डेयरी फार्मर्स हैं ख़ास तौर से, और पुराने डेयरी फार्मर्स हैं वो भी, उनके अंदर हीफर्स को बर्बाद करने की एक स्पेशल एबिलिटी देखी जाती है।
क्योंकि हीफर्स को वो काउस की तरह ही ट्रीट करते हैं। जब हीफर प्रेग्नेंट हो जाती है तो उन्हें लगता है कि इसे उसी तरीके से हैंडलिंग करनी है जैसे काउज़ की होती है, जो मैच्योर काउज़ होती हैं। इस वजह से कई सारी हीफर्स पहले ही वो हो जाती हैं, क्योंकि वो उनका ग्रोइंग स्टे मतलब पीरियड भी होता है, उस टाइम वो ग्रो भी हो रही होती हैं, तो प्रॉपर उनकी मतलब फीडिंग नहीं होती है और बाकी सारे मैनेजमेंट भी उनमें फॉलो नहीं किए जाते हैं। तो इसका, इससे क्या होता है, पोटेंशियल हीफर्स भी मतलब डाउन हो जाती हैं। तो यही था इसके लिए कि Embryo Transfer Technology जो है हमारी, वो किस तरीके से हमारे लिए मतलब कारगर तो है, मतलब ज़्यादातर एनिमल्स को हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अच्छे एनिमल्स को, लेकिन एक आम फार्मर के लिए अभी इसमें कोई ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि उसे और चीज़ें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो जो पंजाब में हैं लोग या मतलब ऐसे लोग हैं जो जिन्हें गायनेकोलॉजी, न्यूट्रिशन वगैरह की पूरी अच्छी नॉलेज है, तो वो तो इसे कर, कर ही रहे हैं, मतलब वो तो बहुत इसमें सक्सेस हासिल कर रहे हैं। लेकिन एक आम फार्मर जो कि एक अच्छे खासे एनिमल को भी मतलब डाउन कर देता है अपने नॉलेज ना होने की वजह से या रिसोर्सेज के सही यूटिलाइजेशन ना होने की वजह से, तो उसके लिए इसमें अभी आ, मतलब कुछ नहीं है। तो यही इस वीडियो में बताना था। तो फिर अगली कोई वीडियो बनाएंगे किसी के टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए धन्यवाद।